मौजूदा सरकार में पत्रकारों पर हमले थमने का नाम नहीं ले रहा, जिसमें एक बार फिर उत्तर प्रदेश के जिला लखीमपुर खीरी के तहसील पलिया कला में पत्रकार पर जानलेवा हमला किया गया है।
बताया जा रहा है कि भारत नेपाल सीमा पर सुरक्षा एजेंसियों की नाक के नीचे से हो रही तस्करी को लेकर पीड़ित पत्रकार लगातार खबरें प्रकाशित कर रहा था, जिसको लेकर तस्कर काफी क्रोधित थे और उनको आए दिन जान से मारने की धमकी भी देते थे, जिसके चलते कुछ तस्करों ने पीड़ित पत्रकार पर जानलेवा हमला कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। रुपेश गुप्ता उर्फ बाबा, जो कि पलिया का निवासी है, जिसको तथाकथित तस्करों ने रंगरेजान नई टंकी के समीप सुनसान रोड पर करीब आधा दर्जन लोगों ने धारदार चीज से हमला कर दिया। इस बीच चीख पुकार सुनकर मौके पर कुछ लोगों की आने की आवाज सुनकर तथाकथित तस्करों ने पत्रकार को अधमरा कर छोड़कर फरार हो गए। वहीं मौके पर पहुंचे लोगों ने किसी तरीके से घायल पत्रकार की खबर थाने में दी और नगर के पत्रकारों को भी सूचना मिली। वहीं थाने पहुंचकर सभी पत्रकारों ने घायल पत्रकार को पुलिस की मदद से सीएसएससी पहुंचाया, जहां पर इलाज में गंभीर चोटें आई हुई है, जिसकी मेडिकल रिपोर्ट पलिया थाने में देते हुए लिखित शिकायत पत्र भी थाने में देकर सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग की। इस बीच पत्रकार संघ के लोगों ने लगातार तथाकथित तस्करों द्वारा हो रहे हमले की निंदा करते हुए सभी उच्च अधिकारियों को फोन कर अवगत कराया। वहीं रात के करीब 11 बजे सभी पत्रकारों ने आपात बैठक रखी और जिन तथाकथित तस्करों ने हमला करवाया है उन पर सख्त से सख्त प्रशासन की तरफ से कार्रवाई की जाए। वहीं घायल रुपेश गुप्ता उर्फ बाबा ने कई तथाकथित तस्करों के नाम को उजागर करते हुए लोगों की पहचान बताई, जिस पर पलिया के क्राइम के इंस्पेक्टर ने आश्वासन दिया कि जिस किसी ने भी पत्रकार के साथ इस हरकत को अंजाम दिया है उसको कतई भी बख्शा नहीं जाएगा।